नमस्कार दोस्तों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग फिर से हाजिर है Samsung Galaxy F41 के tips and tricks के पार्ट टू को लेकर। मुझे उम्मीद है Part 1 आप लोगों ने ऑलरेडी देख लिया है, और अगर आप लोगों ने Part 1 अभी तक नहीं देखा है तो जल्दी से जाके Part 1 देखें, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारे नए फीचर्स के बारे में बात किया है मैंने। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देरी न करके पार्ट टू को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, Samsung Galaxy F41 का जो गैलरी है, गैलरी के अंदर आपको काफ़ी सारे यूनिक फीचर्स देखने को मिलेंगे। जैसे गैलरी के अंदर आप फ़ोटोज़ को डायरेक्टली एडिट कर सकते हैं, आपको कोई थर्ड पार्टी एडिटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आप यहाँ पे डायरेक्टली फ़ोटोज़ को एडिट कर सकते हैं, फ़ोटो में क्रॉप कर सकते हैं, डिफरेंट फिल्टर्स लगा सकते हैं। ये सब बहुत सारे काम आप यहाँ पे कर सकते हैं बिना कोई थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करें। इसके अलावा आप कोलाज क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप तीन चार फ़ोटो मिला के एक कोलाज बनाना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे क्रिएट कर पाएंगे। तीन चार फ़ोटो को आप एक साथ सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे सेलेक्ट करके क्रिएट कोलाज कर सकते हैं। क्रिएट कोलाज करके आप यहाँ पे कोलाज बना सकते हैं फ़ोटोज़ का, और आप एक काफ़ी कूल इफेक्ट बना सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो चार पांच फ़ोटो मिला के जिप भी आप क्रिएट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने बहुत सारे फ़ोटोज़ को सिलेक्ट कर लिया है और क्रिएट जिप अगर मैं करूँगा तो देख सकते हैं ऑटोमेटिक एक जिप क्रिएट हो गया है। और यहाँ पे आप इनका स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ पे किस तरह से ये चेंज होगा वो भी कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे कुछ आप चेंजेस यहाँ पे बना सकते हैं, रेशियो भी इनका आप बना सकते हैं, चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो ये सारे बहुत सारे काम आप यहाँ पे जिप क्रिएट करके बना सकते हैं। और वीडियो से भी आप लोग डायरेक्टली जिप क्रिएट कर सकते हैं कुछ सेकंड्स का। यहाँ पे वीडियो जब प्ले कर रहे हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे जिप का एक ऑप्शन दिया गया है। जिप को क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे फोर सेकंड का एक ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे फोर सेकंड का एक जिप क्रिएट होके आ जाता है और आप इसको सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे, मैसेजेस पे शेयर कर सकते हैं। और दोस्तों, वीडियो को एडिट करने का फीचर भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। वीडियो के ऊपर ये जो थ्री डॉट दिख रहा है इसको क्लिक करेंगे तो आप यहाँ एडिटर के अंदर आप जा सकते हैं। एडिटर के अंदर आप बहुत कुछ काम तो नहीं कर पाएंगे, सिर्फ यहाँ पे ट्रिमिंग वगैरह कर सकते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे एक और कूल फीचर मिलता है, आप लोग टॉप में वीडियो को देख सकते हैं किसी भी ऐप के ऊपर। अगर आप कोई वीडियो देख रहे हैं और उसके साथ में कोई काम करना चाहते हैं तो आप वीडियो प्ले करते करते आप यहाँ पे एक काम कर सकते हैं। ये जो आइकन दिया गया है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे ऐप के ऊपर आपका वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे छोटा विंडो में आ गया है और देख सकते हैं यहाँ पे वीडियो जो है ऊपर में प्ले हो रहा है और इसको आप कहीं पे भी रख सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पे आप दूसरा कोई भी चीज़ नीचे चेक कर पाएंगे। और दोस्तों, यहाँ पे अगर आप लोग कोई फ़ोटो बाय मिस्टेक अगर डिलीट कर देते हैं तो वो फ़ोटो डायरेक्टली डिलीट नहीं होता है। यहाँ पे देख लीजिए, अगर आप डिलीट करते हैं तो मूव टू रिसाइकल बिन हो जाएगा और रिसाइकल बिन के अंदर आपका थर्टी डेज़ तक वो फ़ोटो जो है वो रह जाएगा। और रिसाइकल बिन को एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पे गैलरी के अंदर ये थ्री बार को सिलेक्ट करना है और उसके बाद जाना है रिसाइकल बिन के अंदर। रिसाइकल बिन के जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे वो जो डिलीटेड फोटो है वो यहाँ पे आ जाएगा। आप इसको वापस रिस्टोर भी कर पाएंगे।
और गैलरी से ही आप किसी भी एल्बम को चाहे तो हाइड और अनहाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे वो भी फीचर आपको यहाँ पे दिया गया है। दोस्तों अभी मैं जो फीचर बताने वाला हूँ ये फीचर हो सकता है किसी किसी रीजन में यानी कि इंडिया के बाहर ना भी मिल सकता है। तो अगर आप इंडिया के बाहर से हैं तो शायद ये फीचर आपके लिए अवेलेबल नहीं है। और फीचर है यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का। कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग डायरेक्टली यही से कर सकते हैं। कॉल रिकॉर्डिंग के लिए आपको डायलर के अंदर जाना है और जाने के बाद आप यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर जा सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा रिकॉर्डिंग कॉल्स, यानी कि ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग आप यहाँ पे चालू कर सकते हैं। और ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग के अंदर जाके आप ऑल नंबर्स के लिए ऑल कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे अनसेव नंबर्स के लिए कॉल रिकॉर्डिंग रख सकते हैं, या फिर पर्टिकुलर कुछ सिलेक्टेड नंबर्स के लिए आप कॉल रिकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से इनको एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों होम स्क्रीन में या मेनू के अंदर अगर आप किसी भी ऐप को लॉन्ग प्रेस करते हैं तो आपको थ्री डी मेनू जैसा एक मेनू मिल जाएगा, थ्री डी टच जैसा मेनू मिल जाएगा, जिसके सहारे आप ऐप को ओपन किए बिना ही सर्टेन फंक्शंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आप ऐप इन्फो में जा सकते हैं, या फिर आप चाहे तो ऐप को अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं, या फिर देख सकते हैं यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए हैं, माई प्रोफाइल या क्रिएट न्यू कॉन्टैक्ट का आपको ऑप्शन दिया गया है। सिमिलर वे में आप गैलरी में क्लिक करेंगे तो गैलरी में भी आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। कैमरे के अंदर भी आपको कुछ फीचर्स मिलेंगे, जैसे देख सकते हैं फोटो या वीडियो मोड में आप डायरेक्टली यहाँ से जा सकते हैं। सैमसंग नोट्स का फीचर आपको इनबिल्ट मिल जाता है। हालांकि फ़ोन के अंदर आप लोगों को एस पेन का फीचर तो नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे आप कोई भी नोट क्रिएट करके रख सकते हैं। और अगर आप चाहे तो मैनुअली हाथ से भी लिख सकते हैं। यहाँ पे ये नॉर्मली टेक्स्ट पे रहता है, अगर आप चाहे तो यहाँ पे ये जो टेक्स्ट के पास वाला आइकन है इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आप हाथ से भी लिख सकते हैं। दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको मिलता है गेम लॉन्चर का फीचर। गेम लॉन्चर के अंदर सारे गेम्स आपके यहाँ पे आ जाएंगे और गेम का डेटा आप लोगों को दिख जाएगा कि गेम आप कितने देर तक प्ले कर रहे हैं, गेम ने आपका कितना डेटा कंज्यूम किया है, ये सब डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। सिर्फ इतना ही नहीं, गेम लॉन्चर के साथ साथ और भी कुछ कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी आपको मिलेंगे, वो आपको गेम ऑन करने के बाद देखने को मिलेगा। गेम ऑन करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे कॉर्नर की तरफ एक आइकन आपको दिखेगा, इसको अगर आप लोग क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे गेम बूस्टर मोड आपका स्टार्ट हो जाएगा। गेम बूस्टर मोड के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे आप टेम्परेचर मॉनिटर कर सकते हैं, मेमोरी मॉनिटर कर सकते हैं, यहाँ पे बैटरी परसेंटेज कितनी देर तक आप यूज़ कर सकते हैं वो भी आपका यहाँ पे मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे नेविगेशन बटन्स को लॉक कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लगा सकते हैं और स्क्रीन रिकॉर्ड भी आप चालू कर सकते हैं। हालांकि यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग सिर्फ गेम के लिए अवेलेबल है, नॉर्मल स्क्रीन रिकॉर्डर यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। और इसी के साथ में आप अगर चाहे तो यहाँ पे कुछ ऐप्स रख सकते हैं, जिन ऐप्स की मदद से छोटा पॉपअप विंडो में आप उनको यूज़ कर सकते हैं गेम खेलते हुए। चलिए दिखाते हैं, गेम खेलते हुए अगर यूट्यूब आप देखना चाहते हैं तो आप यूट्यूब के यहाँ पे छोटे विंडो में देख सकते हैं और जब आपका हो जाएगा तब आप इसको क्लोज कर सकते हैं। सिमिलर वे में आप व्हाट्सएप, Facebook भी ऐसे यूज़ कर सकते हैं।
दोस्तों, होम स्क्रीन मेनू के अंदर भी आपको कुछ सर्टेन फंक्शंस मिलेंगे, चलिए उनको जान लेते हैं। होम स्क्रीन मेनू में जाने के लिए आपको यहाँ पे टू फिंगर्स ऐसे पिंच करना है। पिंच करने के बाद आपको देखने को मिलता है home screen setting. Home screen setting के अंदर जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे होम स्क्रीन लेआउट को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप सारे ऐप्स को होम स्क्रीन पे रखना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते कि आपका होम स्क्रीन में सारा ऐप रहे, अगर आप चाहते हैं कि आपका ऐप ड्रॉअर रहे तो वो भी आप कर सकते हैं। बेसिकली मैं यहाँ पे ऐप ड्रॉअर के साथ ही यूज़ करना पसंद करता हूँ, तो यहाँ पे मैं ऐसे ही रखता हूँ। होम स्क्रीन ग्रिड को आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा बना सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आप पसंद के हिसाब से रख सकते हैं। मैंने अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पे कस्टमाइज़ कर लिया है। सिमिलर वे में आप मेनू स्क्रीन को भी अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जिससे आपका ज़्यादा या कम ऐप्स यहाँ पे आपका रह जाएगा। किसी भी ऐप को हाइड करने का आपको फीचर यहाँ पे मिल जाता है। होम स्क्रीन सेटिंग के अंदर देखेंगे लास्ट की तरफ आपको हाइड ऐप का फीचर मिल जाता है। तो यहाँ पे जाके आप किसी भी ऐप को हाइड कर सकते हैं और वो ऐप मेनू से, मेनू के अंदर से गायब हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे नहीं दिख रहा है, लेकिन इस चीज़ को कोई भी आदमी अनहाइड भी कर सकता है। हाइड ऐप के अंदर जाके अनहाइड भी कर सकते हैं। यहाँ पे कोई भी सिक्योरिटी नहीं दिया गया है, तो ये चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। मेनू के अंदर एक नया फीचर मिलता है आपको डिस्कवर का। डिस्कवर के अंदर आपको नए नए ऐप सजेशंस मिल जाएंगे, गेम सजेशन मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप इस ऐप सजेशन या गेम सजेशन को ऑफ रखना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। होम स्क्रीन सेटिंग के अंदर जाने के बाद आप यहाँ पे डिस्कवर को ऑफ कर देंगे तो आपका यहाँ पे जो डिस्कवर वाला टैब था वो गायब हो जाएगा। दोस्तों, आप अपने फ़ोन को लैंडस्केप मोड में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कीबोर्ड माउस लगा के आप उसमें लैंडस्केप मोड में यूज़ करना चाहेंगे तो वो यूज़ कर सकते हैं। टू फिंगर से पिंच कर लीजिए, करने के बाद होम स्क्रीन सेटिंग के अंदर चले जाइए। जाने के बाद आपको रोटेट टू लैंडस्केप मोड का ऑप्शन मिलेगा, इसको आप ऑन कर लीजिए और नॉर्मली जो ऑटो रोटेट है उसको भी ऑन कर लीजिए। उसके बाद जब आप फ़ोन को ऐसे घुमाएंगे तो देख सकते हैं आपका फ़ोन जो है लैंडस्केप मोड में बन के आ गया है। सारे ऐप्स आपको लैंडस्केप मोड में दिख रहे होंगे। इस तरह से आप उसको यूज़ कर सकते हैं और साथ ही में कीबोर्ड माउस लगा के यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, घर में अगर बच्चे होते हैं तो फ़ोन को हाथ में देने के बाद वो फ़ोन के आइकन्स को इधर उधर कर देते हैं। जैसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैं अपने हिसाब से होम स्क्रीन में आइकन्स को सजा के रखा हूँ, लेकिन किसी बच्चे को देंगे तो वो इधर उधर कर देगा। तो अगर आप इसको नहीं चाहते हैं, अगर आपका होम स्क्रीन इंटैक्ट रखना चाहते हैं तो आप होम स्क्रीन लेआउट को लॉक कर सकते हैं। यहाँ पे आपका होम स्क्रीन लेआउट को लॉक करने का ऑप्शन दिया गया है। इसको लॉक कर देंगे तो कोई भी ऐप आइकन्स को हटा नहीं पाएगा, उसके जगह से उसको हटा नहीं पाएगा। तो ये काफ़ी एक हैंडी फीचर है। और दोस्तों, यहाँ पे नीचे से ऊपर स्वाइप करने पे आपको यहाँ पे मेनू देखने को मिल जाता है, यानी कि ऐप ड्रॉअर देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप फिर भी मेनू आइकन को क्लिक करना चाहते हैं, अगर आप एक फिजिकल मेनू बटन चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। होम स्क्रीन सेटिंग के अंदर जाके आपको मिलेगा ऑप्शन ऐप्स बटन का। ऐप्स बटन को इनेबल कर देंगे तो आपका यहाँ पे मेनू बटन आ जाएगा। दोस्तों, फ़ोन के अंदर आपको थीम्स भी देखने को मिल जाते हैं। थीम्स के लिए आप डायरेक्टली यहाँ से थीम्स क्लिक करके जा सकते हैं। थीम्स के अंदर आपको काफ़ी सारे थीम्स मिल जाएंगे, जिसके अंदर में आप अपने फ़ोन का जो लुक है टोटली चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे पेड थीम्स हैं, लेकिन अगर आप ढूंढेंगे तो आपको फ्री थीम्स भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे जाके आप लोग थीम्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। साथ ही में आपको वॉलपेपर का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। यहाँ पे आप बहुत सारे अच्छे अच्छे वॉलपेपर भी डाउनलोड कर पाएंगे।
सिमिलर वे में आप आइकन्स को भी यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। सिर्फ अगर आप आइकन चेंज करना चाहते हैं तो आप different different icon pack download करके अपने फ़ोन के आइकन्स को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों लॉक स्क्रीन वॉलपेपर के लिए आपको काफ़ी अच्छे फीचर्स यहाँ पे मिल जाते हैं। जितनी बार आप लॉक स्क्रीन को ऑन ऑफ करेंगे हर बार आपको एक नया नया वॉलपेपर देखने को मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे हर बार एक नया नया वॉलपेपर आप लोगों को दिख रहा है। तो अगर आप हर बार नया नया वॉलपेपर देखना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको वॉलपेपर सेटिंग के अंदर जाना है। जाने के बाद वॉलपेपर सर्विसेज आपको मिल जाएंगे। वॉलपेपर सर्विसेज के अंदर देख सकते हैं यहाँ पे आप नन करके रखेंगे तो आपका जो स्टैटिक वॉलपेपर है वही रहेगा। लेकिन अगर आप डायनामिक वॉलपेपर रखेंगे या फिर ग्लांस ऑन सैमसंग करेंगे, कुछ भी करेंगे तो आपका यहाँ पे नए नए वॉलपेपर्स रोज़ रोज़ आपको देखने को मिलेंगे। डायनामिक लॉक स्क्रीन के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कैटेगरी कर सकते हैं। कैटेगरी वाइज आपको नए नए वॉलपेपर देखने को मिलेंगे। दोस्तों इन सब के अलावा भी आप लोगों को सेटिंग के अंदर बहुत सारे यूनिक फीचर देखने को मिलेंगे। तो चलिए देख लेते हैं सेटिंग के अंदर क्या कुछ फीचर्स है। सेटिंग के अंदर फर्स्ट में आप लोगों को यहाँ पे डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाता है। डिस्प्ले के अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लू लाइट फिल्टर दिया गया है। ब्लू लाइट फिल्टर को आप टर्न ऑन नाउ कर सकते हैं या फिर टर्न ऑन शेड्यूल कर सकते हैं, यानी कि ऑटोमेटिक डे टाइम से जब नाइट टाइम होगा तो ऑटोमेटिक आपका ब्लू लाइट फिल्टर ऑन हो जाएगा। स्क्रीन मोड को आप चेंज कर सकते हैं विविड से नेचुरल। अगर आपको नेचुरल कलर देखना पसंद है, उतना तड़कता भड़कता कलर आप नहीं देखना चाहते तो आप नेचुरल पर रख सकते हैं। मुझे तो विविड कलर से पसंद है तो मैं इसलिए विविड कलर से ही रखता हूँ। और कलर टोन को आप चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, वार्म टोन या कूल टोन यहाँ पे लगा सकते हैं। फॉन्ट स्टाइल और साइज़ को आप अपने हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल को अपने हिसाब से आप छोटा या बड़ा बना सकते हैं अपने हिसाब से। और बोल्ड फॉन्ट भी आप लोग कर सकते हैं। मैं बोल्ड फॉन्ट इसलिए करके रखा हूँ ताकि आप लोगों को टेक्स्ट ईजिली दिख जाए। फॉन्ट स्टाइल भी आप लोग यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। सैमसंग वन और गॉथिक बोल्ड ये दो फॉन्ट्स दिए गए हैं। अगर आप चाहें तो डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड पे जाके। हालांकि यहाँ पे जो डाउनलोडेड फॉन्ट्स है वो मोस्टली पेड है, तो यहाँ पे आप लोग देख के डाउनलोड कर सकते हैं अपने हिसाब से। दोस्तों बाय डिफ़ॉल्ट तो आपको ये थ्री बटन नेविगेशन मिलता है, लेकिन अगर आप चाहें तो जेस्चर नेविगेशन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए डिस्प्ले सेटिंग के अंदर आपको नीचे की तरफ नेविगेशन बार देखने को मिलेगा। नेविगेशन बार के अंदर आप फुल स्क्रीन जेस्चर को इनेबल कर देंगे तो आपका फुल स्क्रीन जेस्चर मोड में आपका फ़ोन काम करने लग जाएगा। इसके लिए आप नीचे से स्वाइप करके ऐसे होम स्क्रीन में जा सकते हैं। स्वाइप एंड होल्ड करके आप रिसेंट मेनू में जा सकते हैं। लेफ्ट और राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो आप बैक में जा सकते हैं। टच सेंसिटिविटी एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिया गया है। इसको अगर आप लोग ऑन कर देंगे तो आपका फ़ोन का टच सेंसिटिविटी इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप ग्लव्स वगैरह यूज़ करते हैं तो ये चीज़ आपके लिए यूज़फुल रहेगा। ग्लव्स पहन के भी आप टच कर सकते हैं अपने फ़ोन को टच सेंसिटिविटी को ऑन करके। दोस्तों फ़ोन के अंदर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को आप डिफरेंट तरह से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके लिए आप लॉक स्क्रीन के अंदर जा सकते हैं और यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट देखने को मिलेगा। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यहाँ पे देख सकते हैं टैप टू शो का ऑप्शन दिया गया है, यानी कि नॉर्मली अगर आपका लॉक स्क्रीन ऐसे रहेगा, आप टैप करेंगे तब जाके आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलेगा। लेकिन आप चाहे तो इसको ऑलवेज ऑन भी करके रख सकते हैं।
टैप टू शो को चेंज करके आप शो ऑलवेज कर देंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं तो आपका जो लॉक स्क्रीन में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो हमेशा आपको दिख जाएगा। और ऑलवेज ऑन का डिस्प्ले में आप क्लॉक को चेंज करना चाहेंगे तो वो भी कर सकते हैं। उसके नीचे आपको क्लॉक स्टाइल देखने को मिल जाएंगे। क्लॉक स्टाइल के अंदर जाएंगे तो आपको different different always on display देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे आप लोग चाहे तो कलर को भी चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, अपने पसंद के हिसाब से कलर टोटली चेंज कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले दिए गए हैं और अगर आप चाहे तो और भी बहुत सारे डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एक लास्ट में थीम वाला ऑप्शन दिया गया है, यानी कि थीम के अंदर जाके आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं कितने सारे always on different different always on display यहाँ पे दिए गए हैं। आप इनमें से किसी को भी डाउनलोड करके अपने फ़ोन के अंदर लगा सकते हैं। और एक कूल बात मैं आप लोगों को बताता हूँ, किसी भी फ़ोटो को अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में लगाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। मान लीजिए इस फोटो को मैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में लगाना चाहूँगा तो इस फोटो को भी मैं लगा सकता हूँ। इसके लिए थ्री बार को सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद set as always on display image का ऑप्शन दिया गया है। तो इसको अगर अब मैं डन कर देता हूँ तो देखेंगे तो यहाँ पे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले दिख जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे छोटे विंडो में ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में वो पिक्चर यहाँ पे शो हो रहा है। दोस्तों डुअल मैसेंजर का सपोर्ट आपको यहाँ पे मिल जाता है। इसकी मदद से आप सोशल नेटवर्किंग जो ऐप्स है उनका एक दूसरा अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और वहाँ पे आप लोग सेम फ़ोन से दो अकाउंट चला सकते हैं, व्हाट्सएप, Facebook, ये सब दो अकाउंट चला सकते हैं। दोस्तों एडवांस फीचर के अंदर आप लोगों को मिल जाता है 100 मोड का सपोर्ट। 100 मोड को आप लोग ऑन करके यहाँ पे बटन कर सकते हैं और इसके बाद जब आप तीन बार होम स्क्रीन में टैप करेंगे, यानी कि होम बटन पे टैप करेंगे तो आपका फ़ोन जो है 100 मोड में बन के आ जाएगा और, और इससे आप लोग 100 मोड में फ़ोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों इसी के साथ खत्म करते हैं Samsung Galaxy F41 के Tips and Tricks का पार्ट टू। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूले। मिलते हैं दोस्तों ऐसे ही और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।